Hi, I'm Sushmita Banerjee. दोस्तों, कई बार हम अपने अतीत, वर्तमान और भविष्य में उलझ के रह जाते हैं और हमारी ज़िंदगी एक मेस बन जाती है। तो आज हम past, present और future को लेके बात करेंगे। नहीं, मैं आपको कोई ग्रामर नहीं सिखाने वाली। It's not about past tense, present tense and future tense. हमारे ज़िंदगी में, हमारे सोच में इन तीनों का क्या प्रभाव है, बेसिकली उसके बारे में हम बात करेंगे। और आखिर में कौन सा टाइम हमारे ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है वो भी डिस्कस करेंगे। पिछली बार मैंने study मोटिवेशन के ऊपर एक video बनाई थी और वो आपको ज़रूर देखना चाहिए। तो चलिए अभी आज का video स्टार्ट करते हैं। past. ज़्यादातर लोग, या फिर हम बोल सकते हैं हम सब लोग, बस अतीत के बारे में सोचते रहते हैं। कहीं अच्छी मेमोरी को लेके सोचते रहते हैं, अरे यार वो टाइम कितना अच्छा था, काश वो पल फिर से लौट आता। फिर हम उस मेमोरी में डूब जाते हैं और इससे क्या होता है, उस अच्छी मेमोरी के चक्कर में हम हमारे present को बुरी मेमोरी बना रहे हैं। We are products of our past, but we don't have to be prisoners of it. और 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 कभी-कभी तो बुरी मेमोरी को लेके बैठ जाते हैं और रोना स्टार्ट कर देते हैं। अरे यार मेरे साथ कितना बुरा हुआ, सब कुछ मेरे साथ ही क्यों होता है। हाँ, हुआ होगा बहुत बुरा, पर क्या उसे हम बदल सकते हैं? या क्या उसे बार-बार सोचने से आपका दर्द कम हो जाएगा? नहीं होगा ना। The past can not be changed, forgotten, edited और erased. It can only be accepted. अब आते हैं present पे। present पे हम क्या सोचते हैं? अरे मेरी लाइफ कितनी झंड है, मेरा कुछ नहीं होगा। अरे कुछ करो तो सही, तब ना होगा। और अगर आप बस सोचते ही रहोगे, सोचते ही रहोगे तो सच में कुछ नहीं होगा। The present moment is the only moment available to us and it is the door to all moments. हाँ, सोचना ज़रूरी है पर करना भी ज़रूरी है। यही एक मोमेंट है जो हमारे हाथ में है, तो इसे अच्छी तरह से यूज़ करो। But those who look only to the present or the past are certain to miss the future.
तो अभी future पे आते हैं। तो हमारे दिमाग बाबा जी future के बारे में क्या सोचते हैं? पता नहीं मैं कब मर जाऊं, अगर ये पंखा मुझ पे गिर गया तो, कल मेरा एक्सीडेंट हो गया तो, पता नहीं मेरी future कैसी होगी। तो कुछ लोग future के लेके इतना सोचते हैं, इतना सोचते हैं, क्या बताऊं। और कुछ लोग तो ऐसे भी हैं जो कुछ सोचते ही नहीं है future के बारे में, बिल्कुल भी नहीं, बस बिंदास बैठे मौज मस्ती कर रहे हैं, मतलब जो होगा देखा जाएगा। तो जो बहुत ज़्यादा सोचते हैं उनके लिए बोलना चाहूँगी, the best way to predict your future is to create it. सोचते रहोगे तो घंटा होगा। और जो ये सोचते हैं विधाता ने हमारे भाग्य पहले से ही स्थिर कर रखा है, हमारे हाथ में कुछ नहीं है, ये विधाता ने कब बोला भाई? अब जब मुसीबत में रहते हो वो आते हैं आपका हेल्प करने को। और अगर विधाता सब फिक्स करके रखते तो आप खाते क्यों हो? आप थोड़ी ही ना मरोगे, मरना आपके हाथ में थोड़ी ना है, वो तो विधाता के हाथ में है। मैं कोई गॉड के अगेंस्ट नहीं हूँ, बस मैं ये कहना चाह रही हूँ आपका future आपके हाथ में है, किसी और के हाथ में नहीं। The future is completely open and we are writing it moment to moment. तो अब बात करते हैं कौन सा टाइम सबसे इम्पॉर्टेंट है हमारे लिए। तो देखो दोस्तों, अतीत इम्पॉर्टेंट है हमारे लिए क्योंकि वही से हम सीखते हैं हमारे present, हमारे future के लिए। अगर आप अतीत में क ख ग नहीं सीखते, उसे याद नहीं रखते, तो क्या आप अच्छे से बोल पाते? नहीं ना। So let go of the past but keep the lessons it taught you. Future important है हमारे लिए क्योंकि जब हम future में अपने आप को सक्सेसफुली विजुअलाइज करते हैं तब भी हम उस गोल को पाने के लिए मेहनत करते हैं ना। But the future depends on what we do in the present. तो दोस्तों सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है present. अतीत और भविष्य भी इम्पॉर्टेंट है पर वो हमारे हाथ में नहीं है। तो जो हमारे हाथ में है हमें उसी को अच्छे से यूटिलाइज करना चाहिए। तो present को अच्छा करो, past और future अपने आप अच्छा हो जाएगा। Learn from the past, prepare for the future, live in the present. Video अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट, शेयर और SUBSCRIBE कर देना। फिर मिलेंगे नेक्स्ट Tuesday और Saturday को। Good bye and live in the present.